हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ स्मिता और मैं आज आपसे कोई रेसिपी शेयर करने नहीं आई हूँ, बल्कि ये बताने आई हूँ कि डायरेक्ट मलाई से घी कैसे निकाला जाता है। देखिए, यहाँ पर मलाई हमारा सिर्फ एक ही कटोरी है। ये मलाई हमारा सिर्फ तीन दिन का है, इसलिए थोड़ा कम है। आप चाहे तो एक हफ्ते का मलाई लेकर भी घी बना सकते हैं, उससे थोड़ा और ज़्यादा घी बनेगा। तो चलिए देख लेते हैं कि मलाई से घी कैसे बनाया जाता है। तो देखिए, इसके लिए हमने यहाँ पर कढ़ाई को गर्म कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, जो मलाई लिए थे उसको इस कढ़ाई में डाल देंगे। देखिए, हमने मलाई को कढ़ाई में डाल दिया है। इसे हमने फ्रिज में रखा था, इसलिए थोड़ा सा जम गया है। और अब इसे चला लेते हैं। और देखिए, ये हल्का सा मेल्ट होने लगा है। और ये प्योर मलाई है, हमने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है। अब हम इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि नीचे से बैठे ना। आप चाहे तो इसे लो फ्लेम में भी रखकर दूसरा काम भी कर सकते हैं और बीच-बीच में इसे चला सकते हैं। और हमें इसे हाई फ्लेम में बिल्कुल भी नहीं रखना है, नहीं तो ये जलने लग जाएगा। तो अब हम इसको चार से पाँच मिनट ऐसे ही चलाते रहेंगे। और देखिए, ये पूरी तरह से मेल्ट हो गया है। और देखिए, चार से पाँच मिनट में मलाई से घी बनना स्टार्ट हो गया है। अब हम इसे लगातार चलाएंगे जब तक कि ये पूरी तरह से घी न बन जाए। और देखिए, फिर से चार से पाँच मिनट बाद पूरे मलाई से घी बन चुका है। और देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ कि घी हमारा कैसा है। घी हमारा ज़्यादा नहीं बना है क्योंकि हमारे पास सिर्फ एक ही कटोरी मलाई था। अगर ज़्यादा मलाई रहता तो घी भी ज़्यादा बनता। मलाई हमारा पूरी तरह से घी बन चुका है। तो अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक कटोरी में छान लेंगे। तो देखिए, हमने इसे एक कटोरी में छान लिया है। आपको इस बचे हुए पार्ट को फेंकना नहीं है, आप इसे पराठे बनाने या मिठाई बनाने में यूज़ कर सकते हैं। और देखिए, हमने सभी घी को अच्छे से छान लिया है। आप भी घर पर डायरेक्ट मलाई से घी बना सकते हैं। इसको बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगता और ये सिर्फ दस मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.